नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों आज ऑप्टिकल पायरोमीटर्स के बारे में जानेंगे। Optical Pyrometer kya hai, कैसे काम करता है, कौन-कौन से इसके पार्ट्स होते हैं, क्या इसके फायदे हैं और कहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है। तो आइए दोस्तों देखते हैं Optical Pyrometer. तो दोस्तों Optical Pyrometer एक ऐसा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है जिसकी सहायता से हम हाई टेम्परेचर को मापते हैं। आपने जैसे कि नाम सुना है, थर्मामीटर नाम सुना है, बी मेटलिक थर्मामीटर, थर्मोकपल्स, ये टेम्परेचर मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट हैं, आरटीडी। लेकिन जो पायरोमीटर है, पायरोमीटर से हम फर्नेस का टेम्परेचर मेजर कर सकते हैं, हाई टेम्परेचर को मेजर कर सकते हैं, मोल्टेन मेटल के टेम्परेचर को मेजर कर सकते हैं। मीन्स जहां पे 1400 डिग्री, 1500 डिग्री, 1800 डिग्री, जहां पे बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर होता है, जिसको हम कॉन्टेक्टिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट से नहीं माप सकते हैं, उस जगह पे पायरोमीटर का उपयोग किया जाता है। अब Optical Pyrometer जो है यह एक non contact type temperature measuring device है। किस प्रकार की डिवाइस है? Non contacting type. जैसे आप जानते थर्मामीटर है तो थर्मामीटर को आपको कांटेक्ट में लेना पड़ता है, आप अपने जीभ के अंदर दबाते हैं या आप कहीं होल्ड करके रखते हैं तो वो कॉन्टेक्टिंग टाइप है। थर्मोकपल आप कॉन्टेक्टिंग टाइप, लेकिन ये जो है यह non contacting type temperature measuring device है that use to measure the temperature of molten metals, overheated materials and furnace etcetera. Means इसका उपयोग जब हम करते हैं तो हम कहां पे करते हैं? Molten metals. मोल्टेन का मतलब है पिघला हुआ मटेरियल, जो हम किसी भी धातु को गलाते हैं तो मालूम सपोज उसका तापमान मेल्टिंग पॉइंट है वो 1800 डिग्री है, तो 1800 डिग्री पे मेल्ट होगा तो 1800 1900 डिग्री टेम्परेचर को भी हम इससे मेजर कर सकते हैं। The working principle, अब जो कैसे काम करता है पायरोमीटर, तो पायरोमीटर का जो वर्किंग प्रिंसिपल है Optical Pyrometer, इसमें हम मैच करते हैं ऑब्जेक्ट की brightness of the filament with the reference filament या bulb of the device. Means जो हमारा हार्ट बॉडी होती है, ऑब्जेक्ट होता है, जिससे उसकी जो रेडिएशंस एमिट होती हैं ऑब्जेक्ट से, उस रेडिएशंस की विजिबिलिटी क्या है, उसकी ब्राइटनेस क्या है, और इसके बाद जो हमारी डिवाइस में लैंप है, रेफरेंस लैंप है फिलामेंट, उसकी विजिबिलिटी या ब्राइटनेस दोनों को मेजर करके हम तापमान का पता लगाते हैं, टेम्परेचर को कैलकुलेट करते हैं। तो इस वर्किंग प्रिंसिपल पे Optical Pyrometer वर्क करता है। अब ये कैसे काम करता है इसके बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जो अभी भी PK Classes से नहीं जुड़े हैं या जो अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वह चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें, जिससे दोस्तों आने वाला लेटेस्ट वीडियो आपको समय से मिल सके। चैनल सब्सक्राइब करने के दो फायदे हैं। यदि नोटिफिकेशन आप ऑन रखते हो तो आपको आरजीपीवी लेटेस्ट अपडेट भी मिलेगा और साथ ही आपके सब्जेक्ट संबंधित आपके टॉपिक से रिलेटेड जो वीडियो हैं वो PK Classes में उपलब्ध हैं, उसको भी आप देखकर अपने एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हो। तो अब हम देखेंगे construction and working. Optical pyrometer कैसे काम करता है। तो दोस्तों इसमें एक आपका सिलेंडर होता है, जैसे कि आपका ये हॉरिजॉन्टल प्लेन पे एक सिलेंडर है, सिलेंडर के अंदर हमारा रेफरेंस फिलामेंट है बल्ब, और इसके बाद हमारा एक रेड फिल्टर लगा हुआ है, आई पीस है और हार्ट बॉडी है जहां से रेडिएशंस एमिट होंगी, और एक लेंस है। इसके बाद रियोस्टेट और एमीटर है। रियोस्टेट रेगुलेट करेगा करंट के लिए, एमीटर इसको बताएगा, मेजर करेगा। तो ये हमारे इसके कंपोनेंट्स हैं जो कि ऑप्टिकल पायरोमीटर्स में होते हैं। अब एक सबसे पहले वर्किंग की बात करें तो जैसे कि आप जानते हैं कि आपकी जो अलग-अलग हम यदि किसी बल्ब में अलग-अलग करंट को सप्लाई करते हैं तो जिसमें ज़्यादा करंट सप्लाई करेंगे वो हमारा क्या होगा, ज़्यादा ब्राइट होगा, जिसमें कम होगी वो कम ब्राइट होगा। तो सिमिलर यहाँ पे हमारा जो रेफरेंस फिलामेंट है, बल्ब फिलामेंट है, यहाँ पे हम रियोस्टेट की हेल्प से क्या करते हैं, करंट को वेरी करते हैं, करंट को वेरी करते हैं। और जो हमारी हार्ट बॉडी है, हार्ट बॉडी आपकी जैसे कि लेफ्ट हैंड पे हार्ट बॉडी रखी हुई है और राइट हैंड पे आपका आई पीसेस है। आई पीसेस वो जगह है जहां पे हम अपनी आंख से इसको क्या करेंगे, मेजर कर चेक करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे। जब दोनों की इंटेंसिटी या दोनों की जो ब्राइटनेस है वो इक्वल हो जाएगी तो वहां पे हम नोट करके रीडिंग्स, इसके बाद हम इसको मेजर कर लेंगे और करंट को हम कितना करंट हुआ उसको हम मेजर करके किसमें, टेम्परेचर में बदल देंगे और टेम्परेचर यहाँ से हमको पता चलेगा। तो सबसे पहले जो हार्ट बॉडी होती है, हम जानते हैं हार्ट बॉडी रेडिएशंस को क्या करती है, एमिट करती है। अब जब ये रेडिएशंस एमिट होगा हार्ट बॉडी से तो ये रेडिएशंस ऑब्जेक्टिव लेंस से पास होते हुए हमारा फोकस कहाँ पर करेगा, बल्ब फिलामेंट के पास करेगा।
बल्ब फिलामेंट पर करेगा। ठीक, इसके बाद जो हमारा बल्ब का फिलामेंट है इसमें हम क्या करेंगे, इसमें रियोस्टेट की हेल्प से क्या करेंगे, करंट को बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे, और जैसे कि इसकी करंट हमारी इतनी आपने इंक्रीज कर दी कि इसमें जो इनविजिबल हो गया, मीन्स बीच का जो फिलामेंट है वो आपको दिखना ही बंद हो गया, इनविजिबल हो गया, लग ही नहीं रहा कि इसमें कोई वायर जुड़ा हुआ है। तो जैसे इनविजिबल होगा इसकी जो इंटेंसिटी होगी, ये करंट हमारा एमीटर पर इंडिकेट होगा आप कितना सप्लाई कर रहे हो, इसकी रीडिंग्स को हम नोट करेंगे। इसके बाद जो हमारी आई पीसेस होती है, आई पीसेस से जो ऑब्जर्वर होता है वो हमारा क्या करेगा, इसको ऑब्जर्व करेगा फिलामेंट के लिए, क्योंकि यहां से देखता जाएगा उसी के अनुसार ही रियोस्टेट से क्या करेगा, करंट को वेरी करेगा, घटाएगा बढ़ाएगा, वेरी करेगा। इसके बाद जो हमारी हॉट बॉडी से रेडिएशंस एमिट हो रही थी, ये लेंस से पास होकर एक बिंदु पर क्या होगी, फोकस करेंगी, ये जैसे हमारी फिलामेंट पे, तो जब इन दोनों की जो ब्राइटनेस है ये ब्राइटनेस इक्वल आ जाती है, तो ब्राइटनेस इक्वल आने पे हमको करंट की मालूम है कि हम कितना दे रहे हैं, तो यहां से हम क्या करते हैं, टेम्परेचर को नोट कर लेते हैं, क्योंकि हमारा जो करंट है, करंट कितने मात्रा में सप्लाई हुआ, तो करंट से एमीटर से आप यहाँ पे कैलकुलेट कर लोगे, रीडिंग्स ले लोगे। इसके बाद आप इसकी जब दोनों की इंटेंसिटी या ब्राइटनेस इक्वल आ रही है तो इसका मतलब है कि सेम इसको हम कन्वर्ट करके किसमें, टेम्परेचर में, और टेम्परेचर हमको पता चल जाएगा। हम इस तरह से Optical Pyrometer से टेम्परेचर को मापते हैं। यहाँ पे जो रेड फिल्टर होता है, रेड फिल्टर है, जैसे कि आपका ये फिल्टर लगा हुआ है रेड फिल्टर, यहाँ से क्या होता है, मोनोक्रोमेटेड टाइप का होता है। यहाँ से हमारी क्या होती है, जो एक लाइट है वो इस तरह से जनरेट होगी, और इस लाइट से हम यहाँ पे क्या करेंगे, चेक करेंगे। जैसे इनविजिबल हो जाएगा, दिखना बंद हो जाएगा, तो इसके बाद इसकी इंटेंसिटी और जो हमारी हॉट बॉडी से आ रही है इसकी ब्राइटनेस दोनों इक्वल हो जाएंगी, तो वहां पे हम रियोस्टेट को स्टॉप करेंगे। स्टॉप करने के बाद हम रीडिंग्स को नोट करेंगे और नोट करने के बाद हम इससे टेम्परेचर फाइंड कर लेंगे। इस तरह से हमारा जो Optical Pyrometer है वो वर्क करता है। क्लियर? नाउ इसके फायदे क्या हैं, इसकी Advantages. Advantages में दोस्तों जैसे कि it is used for high temperature measurements, means optical pyrometer जो है इसका उपयोग हम किसके लिए करते हैं, हाई टेम्परेचर को मापने के लिए। It is flexible and portable, ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये फ्लेक्सिबल भी है और पोर्टेबल भी है, मीन्स इसको हम कहीं भी ले जा सकते हैं, ला सकते हैं और आसान भी होता है। It is use to check the temperature of moving objects, means जो Optical Pyrometer होता है इसका उपयोग हम किसी मूविंग ऑब्जेक्ट के तापमान को भी निकालने के लिए उपयोग कर सकते हैं।
Fourth, it can be measured without contacting with the target. Means ये टारगेट से बिना टच हुए, बिना फिजिकली कांटेक्ट के टारगेट का जो ऑब्जेक्ट है उसके तापमान को एक्यूरेटली मेजर करता है, बताता है। क्लियर। फिफ्थ है लेस वेट, ये हल्का होता है, लाइट वेट होता है, इसलिए तो पोर्टेबल है। क्लियर। तो this is, these are the advantages of optical pyrometer. Now applications, applications में आप जो आपका Pyrometer है, Optical Pyrometer है, ये तो आपको मालूम ही है कि ये टेम्परेचर मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है। अब it is use to measure the temperature of highly heated materials. इसका उपयोग हम हाईली हीटेड मटेरियल्स के तापमान को मापने में करते हैं। It is useful to measure furnace temperature. Furnace आपने देखा है जहां पे हम लोहे को गलाते हैं, मेल्ट करते हैं, तो वहां तापमान जैसे कि आपका स्टील का टेम्परेचर मेल्टिंग पॉइंट ले लें या प्योर आयरन का मेल्टिंग पॉइंट ले लें तो चौदह सौ अंठानवे डिग्री या पंद्रह सौ उनतालीस डिग्री है। तो पंद्रह सौ उनतालीस डिग्री पे टेम्परेचर को मेजर करना, ये पता करना कि हमारे फर्नेस का तापमान इतना पहुंचा या नहीं पहुंचा, ये हम कैसे करेंगे? तो कॉन्टैक्टिंग डिवाइस से तो कर नहीं सकते, हो सकता वो ही मेल्ट हो जाए। तो इस जगह पे हमारा क्या होता है, इस तरह के जो ऑप्टिकल पायरोमीटर्स हैं इनकी सहायता से हम आसानी से पता लगा सकते हैं। It is used in critical process is measurement of semiconductor, induction heat treating, crystal growth etcetera. इसके अलावा हम क्रिस्टल जो होते हैं, स्ट्रक्चर होते हैं, उसकी ग्रोथ में हीट ट्रीटमेंट जो प्रोसेस होती है उनके टेम्परेचर को, मेडिकल्स में, सेमीकंडक्टर्स में, इसमें भी ऑप्टिकल पायरोमीटर्स का हम उपयोग करते हैं मेजरमेंट के लिए। किसके? टेम्परेचर, तापमान को मापने में। इस तरह से हमारा ऑप्टिकल पायरोमीटर्स है जो कि यूज होता है। ओके दोस्तों, दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा, आई होप आपने चैनल भी सब्सक्राइब किया, नहीं किया तो जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक करें। Thank you.